एक दुखत दुरघटना ने नूरस राय में एक परिवार को शोक में डुबो दिया। लेकिन यह कहानी यही नहीं थमती। बघार गाव के निकट एक जुगाड वाहन के पेड़ से टकराने के बाद चालक संतोष कुमार को गंभीर चोटे आई। प्राथमिक उपचार के बाद उन्हें बिहार शरीफ सदर अस्पताल ले जाया गया जहां चिकित्सकों ने उन्हें मृत घोशित कर दिया। परिवार के सदस्य जैसे ही अस्पताल पहुँचे और विलाप करने लगे एक अप्रत्याशित घटना ने सब को हैरान कर दिया। वहां मौझूद एक बंदर जो पिछले कुछ दिनों से अस्पताल परिसर में उपद्रव मचा रहा था, अचानक आकरामक हो गया। उसने न केवल शोकाकुल परिजनों को परेशान किया, बलकि तीन व्यक्तियों को काटने का प्रयास भी किया। इस अजीबो गरीब स्थिती ने मृतक के परिवार और वहां मौझूद अन्य लोगों में भय का माहौल पैदा कर दिया। अंततर उपस्थित लोगों ने मिलकर बंदर को वहां से भगा दिया। जिसके बाद ही सभी ने राहत की सांस ली। इस तरह की घटना बिहार शरीफ अस्पताल प्रशासन के लिए एक बड़ी चुनौती बन गई है। जहां एक भटके हुए बंदर की उपस्थिती पिछले कुछ दिनों से मरीजों और उनके परिजनों के लिए परिशानी का सबब बनी हुई है। अस्पताल प्रबंधन से इस समस्या को अगर नजरंदाज नहीं करता तो शायद ऐसी घटना सामने नहीं आता। क्या बोला यहां बोला कि आप नहीं रहा है। कि आप जनकारी मिली है। बला केसीडेंट हो गया है। आप यहां तो क्या बंदर हो तो मैं नोच रहा था मिजलें ने काटा तो किसी बढ़ें करता है, क्या नाम आपका शन्यकुमार यह बन्दर कि घॉल दिया में मीज देखे कि बन्दर मजी आ उनको रहना रहा है उसके बीच में देखे कि दू दू बन्दर जोल दिया है कि या सिवे विद भाद नहीं है देख रहे कि वहित जा दा Ums같प बंदर मांजी कि बहुत च्बा थे कर देंग पर अभा मत्स बटाई बाठ हो कि तो नहीं तोट रहें आर ग है। आइसे हम तो नहीं अब पहला बार देख रहे हैं, देखें तो दूगों के अभी तक है, शकर रहा है, सामने बैठा हुआ हुआ है, बंदरबाद कहां तंग कर रहा था, कौन अस्पाल है, शदर अस्पाटाल है, बिहार श्रीफ, की ना हो ले अपने के, अपने कनाम हो ले धन ले अन्या ह्म होग है।